राधे राधे दोस्तों, पूरे सात महीनों के बाद में मैं अपनी पंजाब वाली किचन में, यानी जो मेरी अपनी किचन है, वहाँ पर हम लौटे हैं सात महीने बाद और बहुत ज़्यादा किचन गंदी हो गई थी। किचन क्या पूरा घर ही गंदा हो गया था, आप समझ सकते हो सात महीने तक कोई घर बंद रहेगा तो उसकी क्या हालत हो जाएगी। तो मैं कोई वीडियो नहीं शूट कर पाई, हम चार पाँच दिन पहले ही आ गए थे यहाँ पर पंजाब में। आ, लेकिन इतना ज़्यादा गंदगी थी कि बस हम थोड़े थोड़े बर्तन साफ़ करके किसी तरीके से बस खाना वाना बना रहे थे। तो आज पूरी किचन मैंने कल साफ़ की थी तो आज नाश्ता बना रही थी तो वीडियो शूट कर कर लिया मैंने। तो आज मैं इडली बनाने वाली हूँ थोड़ा अलग तरीके से। मेरे हस्बैंड को और मेरी पूरी फैमिली को इडली और चटनी या सांभर कह लो या साउथ इंडियन बहुत ज़्यादा खाना पसंद है। हेल्दी भी होता है, टेस्टी भी होता है, मसाले कम होते हैं इसमें। तो आज मैं बिल्कुल अलग तरीके से बना रही हूँ, जैसे कि मैंने पहले नहीं खाया। मैंने जब मैं पुणे में थी अभी पिछले दिनों तो पुणे में जब मैंने वहाँ पे इडली खाई बाहर रेस्टोरेंट में तो वहाँ पर उसमें बहुत सारा coconut था और बहुत गरम गरम इडली खाओ तो coconut की जो स्मेल थी बहुत ही अच्छी आ रही थी। तो मैंने सोचा मैं भी घर पे वैसे ही ट्राई करूँगी और यकीनन बहुत ही अच्छा लगता है नॉर्मल इडली से। अब जो ट्रेडिशनल इडली बनती है दाल चावल, उसमें तो काफ़ी ज़्यादा झंझट होता है। तो यहाँ पर मैं इडली जो बना रही हूँ वो रवा से बना रही हूँ। तो जैसे कि आपने देखा ही, मैंने रवा यानी सूजी मोटा बारीक जो भी आपके पास में हो वो आप ले सकते हो। मैंने एक कटोरी रवा भर करके ले लिया और आधा कटोरी दही डाल दिया और पानी डाल करके मिक्स करके रख दिया। यहाँ पर मैंने ताज़ा नारियल जो है ना उसको तोड़ लिया है और अब सूजी फूलने के लिए दस मिनट चाहिए, तब तक हमने नारियल वगैरह साफ़ कर लेना है। इस तरीके से नारियल का छिलका उतार देना है। और यहाँ पर देखिए इडली मोल्ड को भी हमने ग्रीस करके रख लिया है। तो ये सूजी, दही और पानी का जो मिक्सचर है वो थोड़ा सा फूल चुका है, तो उसी के दो तीन चम्मच लेके हम coconut के साथ में पीस लेंगे। coconut आपने कम ज़्यादा अपने हिसाब से ले लेना है। अगर आपके पास ताज़ा नारियल नहीं है तो आपने जो है जो सूखा नारियल होता है उसका छिलका उतार के आप छोटा छोटा काट के ले सकते हो। अब वो नारियल को हमने उसी बैटर में मिक्स कर देना है। अब हम करेंगे चटनी की तैयारी। तो हम लेंगे इसमें coconut और थोड़ा सा जो चना होता है ना, भुना चना होता है वो लेंगे, मिर्ची लेंगे, थोड़ा नींबू का रस या फिर इमली लेंगे, थोड़ी प्याज डालेंगे और करी पत्ते डालेंगे और नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे। थोड़ी सी पानी की हेल्प से इसे हम पीस लेंगे अच्छे से, चिकना कर लेंगे। नारियल की चटनी आपने बहुत बार खाई होगी, मेरे चैनल पर आपको बहुत सारी चटनी की रेसिपी मिल जाएंगी। मैंने पहले भी नारियल चटनी की वीडियो अपलोड की है। तो चलिए आज मैं आपको बिल्कुल अलग तरीके की नारियल की चटनी बनाने वाली हूँ, जो कि खाने में बहुत अच्छी लगेगी। जो नारियल का ड्राइनेस होती है ना, जो वो नहीं आपको फील होगी, बहुत ही स्मूथ लगेगा खाने में। तो थोड़ा सा मैंने तेल लिया पैन में, इसमें हमने तड़का में डाला राई, उड़द दाल, चना दाल और लाल मिर्च, करी पत्ता और प्याज थोड़ी सी। इनको हल्का सा भून लेंगे। जब ये सारी चीज़ें अच्छे से भून जाएंगी तब हम ये जो हमने चटनी पीस के रखी थी, कोकोनट वाला मिक्सचर, मेरे पास हरा धनिया नहीं था, अगर आपके पास हरा धनिया है तो उसे भी आप पीस सकते हो। और अब यहाँ पर हमने इसे काफ़ी पतला बनाया जाता है तो आप इसमें खूब सारा पानी डाल सकते हो, नमक एडजस्ट कर सकते हो। और इस तरीके से इसे हमने एक से डेढ़ मिनट पकाना है, उससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं। अब इडली बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुकर रख दिया है, इसमें डाल दिया एक गिलास पानी बॉयल होने के लिए। अब ये देखिए जो हमारा कोकोनट सूजी वगैरह का जो मिक्सचर है वो मैंने इसमें इस तरीके से अच्छे से फूल गया है। पतला नहीं होना चाहिए इसे, नहीं तो आपकी इडली अच्छे से नहीं फूलेगी। अब हम इसमें इनो डालेंगे। अगर आपके पास इनो नहीं है तो आप आधा छोटी चम्मच सोडा डाल सकते हो, या फिर मैं कहूँ इतने में आप जो है चार चुटकी के जितना सोडा डाल सकते हो। मिक्स करके आप देख सकते हो, अगर बैटर आपका लाइट लगने लगे, इस तरीके से उसमें बबल आ जाए तो इसका मतलब है कि एकदम बढ़िया से वो आपकी इडली हो जाएँगी। यहाँ हमने तेल लगा के ग्रीस कर लिया है, तो ध्यान दीजिएगा सरसों का तेल मत लगाना। आ, वैसे लगा सकते हो लेकिन बस आपकी जो इडली है वो पीली हो जाती हैं, थोड़ा सरसों का तेल महकता है ना, उसमें पंजेंसी रहती है। तो अब हम यहाँ पे इसमें भर देंगे, क्योंकि मेरे पास ये हांडी कुकर है इसलिए ढक्कन नहीं लग पाएगा। खड़ी बॉडी का जो कुकर रहता है उसमें अच्छे से ढक्कन लग जाता है, यानी स्टैंड रख के, इसलिए मैं यहाँ पे इस तरीके से ऊपर ढक रही हूँ इसे और 10 मिनट तक लो मीडियम फ्लेम में स्टीम कर लेंगे। अब यहाँ पर हमारी चटनी भी हो गई है रेडी और इसे अब हम निकाल लेंगे। आप चाहें तो इसमें और पानी डाल के इसे और पतला कर सकते हैं। यहाँ 10 मिनट में इडली हम इस तरीके से चेक करेंगे, नाइफ़ डालेंगे, नाइफ़ एकदम साफ़ आ गई बाहर, कुछ नहीं चिपका, इसका मतलब है इडली तैयार है। दो मिनट के लिए इन्हें हवा में ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम इडली निकालेंगे। आप देख सकते हो निकालने में ही ना ही ये बिल्कुल भी बर्तन में चिपकी हैं और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। नारियल पड़ा होने की वजह से बहुत अच्छी सी इनसे फ्रेगरेंस आ रही है कोकोनट ऑयल की, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आ रहा है। आप चाहें तो गन पाउडर डाल के भी खा सकते हो या फिर आप इस तरीके से चटनी के साथ एंजॉय करो। नारियल चटनी आ, मुझे कम पसंद है क्योंकि वो थोड़ी सी ड्राई ड्राई सी रहती है और नारियल के रेसे मुंह में आते हैं, बट इस तरीके से बनाई तो बेस्ट चटनी बन के तैयार हुई थी। आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना।